हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? Cash flow statement आखिरी चैप्टर है क्लास 12th Accounts Term 2 का, और इस चैप्टर की थियोरी सीरीज में आज हम पढ़ेंगे जितनी भी थियोरी इस चैप्टर से बन सकती है। हालांकि इस चैप्टर से 2 नंबर का थ्योरी तो पक्का पूछा ही जाएगा, तो वो हम आज कवर कर लेंगे। और इसके अंदर आई, I hope मैं सारी थ्योरी करा दूंगा, तो 2 नंबर आराम से कहीं से भी पूछे वो आप बना लोगे, राइट। तो चलो स्टार्ट करते हैं cash flow statement accounting standard 3 के अकॉर्डिंग। सबसे पहली बात, कौन सा accounting standard? Accounting standard number 3 revised, क्योंकि इसमें कुछ चेंजेस करे गए थे। तो मीनिंग की बात करें तो Cash flow statement एक ऐसा स्टेटमेंट है जो शो करता है क्या, कितना पैसा फ्लो हुआ है, चाहे वो इन आया हो चाहे वो आउट गया हो। तो कैश फ्लो का मतलब ही बचा रहा है नाम से, कितना कैश आया कितना कैश गया। लेकिन जब हम बोलते हैं कैश तो उसका थोड़ा सा ब्रॉड मीनिंग है, आगे जाके बताऊंगा क्या होता है ये, ठीक है। Of cash and cash equivalent, जब भी बोलता हूं कैश तो ये खाली कैश नहीं है, ये कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है during an accounting period from operating, investing and financing. Chapter आपका पूरा का पूरा हो चुका है Cash flow statement. Operating activity से कितना पैसा आएगा, इन्वेस्टिंग से कितना पैसा आएगा, फाइनेंसिंग से कितना पैसा आएगा, या कितना पैसा इन तीनों एक्टिविटी से जाएगा। यूज्ड, कैश फ्लो फ्रॉम आना, यूज्ड इन जाना, तो ये चीज हम चेक करते हैं Cash flow statement के अंदर। क्या होता है क्लास, कितना पैसा आया कितना पैसा गया, और कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, और इन तीन एक्टिविटी से, तीन एक्टिविटी होती है कैश फ्लो के अंदर, ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और financing, right. It is prepared according to the accounting standard 3 revise. तो Cash flow statement जो बनाया जाता है ये किसके अकॉर्डिंग बनाया जाता है? ए एस 3 के अकॉर्डिंग, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 3 के अकॉर्डिंग हम Cash flow statement बनाते हैं। Objective of cash flow statement, cash flow statement बनाने का जो ऑब्जेक्टिव है वो क्या है? Is to determine the cash inflow and cash outflow from operating. जो Cash flow statement मीनिंग है वही उसका ऑब्जेक्टिव है कि भाई किस एक्टिविटी से, ऑपरेटिंग से, इन्वेस्टिंग से, फाइनेंसिंग से, किस एक्टिविटी से कितना पैसा आया और किस एक्टिविटी से कितना पैसा गया, इस चीज को मेजर करते हैं। एक सवाल आपसे ये पूछ सकता है कि कब आपको लग रहा है कैश इनफ्लो है और कब आपको लग रहा है कैश आउटफ्लो है। इनफ्लो का मतलब पैसा आना, आउटफ्लो का मतलब पैसा जाना। हालांकि ये न्यूमेरिकल के अंदर मैंने तुम्हें पढ़ा रखा है अच्छे से, लेकिन फिर भी ये, अ, न्यूमेरिकल के अंदर भी क्वेश्चन करा रखा है, तो ये थ्योरी का पार्ट बन सकता है कि हाँ भैया आप मुझे, आपको चार चीज़ें दे देंगे या दो चीज़ें दे देंगे, आपको पहचानना पड़ेगा कैश इनफ्लो है या आउटफ्लो है। Like issue of bonus share, अगर बोनस शेयर, देखो आप ये तो पहचान लेते हो पैसा आ रहा है, सेल किया तो पैसा आ रहा है, सेल किया घाटे में, अरे भाई घाटे में बेचो चाहे फायदे में बेचो पैसा तो आ ही रहा है ना, तो सेल किया तो पैसा आ रहा है, परचेज किया तो पैसा जा रहा है, राइट। लेकिन इशू ऑफ बोनस शेयर, अगर आपने बोनस शेयर इशू किया है तो इसका नो फ्लो होगा, ध्यान रखना, अगर आपने बोनस शेयर इशू किया तो इसका नो फ्लो। अगर प्रपोज डिविडेंड हुआ है, अगर आपने डिविडेंड को प्रपोज किया है तो पेड थोड़ी किया है, तो ये भी नो फ्लो होगा, ठीक है। कैश चाहे आपने बैंक में जमा किया, कैश डिपॉजिटेड इनटू बैंक, या आपने बैंक से पैसा निकाला है, right, cash withdrawn from bank, cash withdrawn from bank, पैसा बैंक में जमा करो चाहे पैसा बैंक से निकालो, भैया इस जेब से पैसा निकाल के दूसरे जेब में डाल दोगे तो ये थोड़ी कह दोगे पैसा आ गया तो भी ये नो फ्लो होगा, राइट। तो इस तरीके से अगर आपने बिल्डिंग खरीदी other than cash, purchase of building other than cash, आपने बिल्डिंग खरीदी, purchase of building by issuing debenture या शेयर इशू करके, जो अदर देन कैश होता है ना, आपने उससे खरीदा है तो भी क्लास क्या होगा, ये नो फ्लो होगा। तो मतलब आप थोड़ा सा सोचना समझना, कई बार ना सेल अगर हुआ है आपका घाटे में कि पचास हज़ार की बिल्डिंग को चालीस में बेचा, तो बताओ इनफ्लो आउटफ्लो, भैया चालीस में बेचोगे तो भी इनफ्लो, पचास का बेचोगे तो भी इनफ्लो, दस का बेचोगे तो भी इनफ्लो, एक लाख का बेचोगे तो भी इनफ्लो, पैसा तो आ ही रहा है। तो इस तरीके से तुम्हें समझना चाहिए कि कैश का जो मूवमेंट हो रहा है वो इन अगर आ रहा है, आउट अगर जा रहा है। बाकी तुमसे क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि किस एक्टिविटी से कितना पैसा आ रहा है, कितना पैसा जा रहा है, किस एक्टिविटी से, राइट। तो तुमको ये क्लासिफिकेशन पता होना चाहिए कौन सी चीज़ ऑपरेटिंग में आती है, कौन सी चीज़ इन्वेस्टिंग में आती है और कौन सी चीज़ फाइनेंसिंग में आती है, राइट। ये बात भी तुमको पता होना चाहिए। इंपॉर्टेंस ऑफ क्लास यहाँ पे तो हो गया, यहाँ पे मीनिंग हो गया। नेक्स्ट है क्लास यहाँ पे importance of separate disclosure of cash flow. देखो सेपरेट डिस्क्लोजर करना है, सेपरेटली दिखाना है कि भैया ऑपरेटिंग के अंदर ये ये है, इन्वेस्टिंग के अंदर ये ये है, फाइनेंसिंग के अंदर ये है। तो पहला operating, operating activity, cash flow arising from operating activity is a key indicator of the extent to which the business operation, uh, business operation of the enterprise have generated cash, indicate whether adequate cash is generated to maintain the business operation, to pay dividend, to repay loans and to make new investment. It also helps the forecasting future cash flow from operation. Simple सी बात है, ये तो आपको नहीं समझ आया होगा, मैं समझा देता हूँ क्या है ये। ये कहते हैं कि जो ऑपरेटिंग एक्टिविटी है वो हम सेपरेटली इसलिए बनाते हैं ताकि हम ये जान सके कि हमारे ऑपरेटिंग नेचर से जो हमारे रोजमर्रा की काम है, जो हमारे डेली बेसिस का जो वर्क है, करंट असेट, करंट लायबिलिटी, ये सारी चीजें, प्रॉफिट, डिविडेंड, इनसे हमारे पास कितना पैसा आ रहा है और या तो इनसे कितना पैसा जा रहा है और इनफ कैश हम जनरेट कर पा रहे हैं कि नहीं, इतना पैसा ऑपरेटिंग एक्टिविटी से हमारे पास आ रहा है कि नहीं जिससे हम लोग फ्यूचर में डिविडेंड बांट सके, लोन्स को रीपे कर सकें, इन्वेस्टमेंट्स को खरीद सके, इन सारी चीज़ों के लिए प्रॉपर तरीके से पैसा आ रहा है कि नहीं, ये सब चीज़ चेक करना क्लास, ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी का काम है। इन्वेस्टिंग के अंदर हम ये देखते हैं कि हमारे इन्वेस्टमेंट होने कितने हैं, वहां पे डिसाइड करते हैं पैसा आ रहा है कि नहीं ऑपरेटिंग से। यहां देखते हैं कि हमें कितनी इन्वेस्टमेंट करी है, कितना हम लोगों ने बेसिकली इन्वेस्ट किया है। This is called investing activity. Cash flow arising from investing activity shows, shows क्या करता है, the extent of which expenditure has been incurred for purchase of fix asset, fix asset या इन्वेस्टमेंट, लॉन्ग टर्म लोन दिया किसी को या इन्वेस्ट किया, ये सब आपने कितना किया, इस चीज़ को शो करता है इन्वेस्टिंग। और कितना पैसा आपने उधार लिया वो financing. Cash flow arising from finance activity useful in assessing the claim of the future cash flow, कि फ्यूचर में जो डिस्ट्रीब्यूटर को, लेंडर्स को पैसा लौटाना है वो कितना लौटाना है, ये आपको पता चलता है class cash flow from financing. कुल मिला के इन सबसे थ्योरी के चांसेस थोड़े से कम होते हैं, बट फिर भी मैं तुमको बता दूं कि तीन तरह की एक्टिविटी है। मैं बता देता हूं आपको यहाँ पे दिखा के, मैंने कैश फ्लो पूरा पढ़ा रखा है आपको, उसके अंदर हमने डिटेल में बात की। Fix assets, investments, current asset, यहाँ पे आता है शेयर कैपिटल, यहाँ पे आता है रिजर्व एंड सरप्लस, फिर आता है लॉन्ग टर्म लोन, ठीक है, यानी कि डिबेंचर्स, ठीक है, और फिर ये करंट लायबिलिटी। ये होता है बैलेंस शीट। I know कि ये फर्म की बैलेंस शीट है, कंपनी की नहीं है, बट मुझे फर्म कंपनी से लेना देना नहीं है, मुझे तो आइटम से समझाना है। फिक्स एसेट और इन्वेस्टमेंट, इन दोनों से रिलेटेड हर चीज इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट बनेगा, क्योंकि तुमसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताओ कि ये कौन सी एक्टिविटी का पार्ट है, ऑपरेटिंग का है, इन्वेस्टिंग का है या फाइनेंसिंग का है। तो ध्यान रखना, अगर फिक्स असेट का सेल परचेज हुआ है, गुडविल परचेज हुआ है, इन्वेस्टमेंट को खरीदा बेचा है, कोई इनकम इन्वेस्टमेंट से मिली है, इन्वेस्टमेंट से कोई इनकम मिली है तो वो इन्वेस्टमेंट से मिली है, इसीलिए वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट बनेगा। डिविडेंड मिला है तो डिविडेंड कब मिलेगा, जब मैं कहीं इन्वेस्ट करूंगा प्रॉपर्टी, कहीं मैं शेयर खरीदूंगा किसी कंपनी के, तभी तो डिविडेंड मिलेगा, तो वो इन्वेस्टमेंट से मिला है, इसीलिए इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है, राइट। बाकी शेयर कैपिटल और डिबेंचर, इन दोनों से, शेयर कैपिटल और डिबेंचर, इन दोनों से रिलेटेड हर चीज जो है क्लास आपका फाइनेंसिंग एक्टिविटी का पार्ट होता है। फाइनेंस चाहे इश्यू ऑफ शेयर हो, चाहे रिडम्पशन ऑफ शेयर हो, चाहे इश्यू ऑफ डिबेंचर हो, चाहे रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर हो, चाहे लोन लिया हो, चाहे रीपेड लोन किया हो, या लोन पे कोई इंटरेस्ट पे किया हो, या शेयर होल्डर्स को कोई डिविडेंड आपने बांटा हो, तो ये दोनों चीज़ें क्लास क्या है आपकी फाइनेंसिंग एक्टिविटी का पार्ट है, और ये जो है क्लास आपकी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है। और जो इन दोनों में कहीं नहीं आया, जो ऑपरेटिंग की डेफिनेशन यही है कि जो इन्वेस्टिंग में नहीं आया, जो फाइनेंसिंग में नहीं आया, जो बच गया वो सब ऑपरेटिंग का पार्ट है, बाकी सारा ऑपरेटिंग है। तो जनरली सी ए सी एल बचता है, इसके अलावा भी कुछ और बचता है तो वो ऑपरेटिंग का पार्ट है। तो ये आपने क्लास समझना है, ये सारी चीज़ें कि कौन सी चीज़ कौन कौन सी एक्टिविटी में जाता है, तो ये थोड़ी हेल्प करेगा आपको अब फॉर्मेट लर्न करने में कि कौन सी चीज़ कौन सी एक्टिविटी में जाता है, राइट। चलो अब ये एक क्वेश्चन है जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर रह चुका है, मैं भी आपसे पूछ लिया जाए, फाइनेंशियल कंपनी और नॉन फाइनेंशियल कंपनी। अच्छा, फाइनेंशियल कंपनी किसे कहते हैं? जिनका काम ही होता है लोन देना, लोन लेना। बैंक्स, बेसिकली बैंक्स जो है दे आर फाइनेंशियल कंपनी, उनका काम ही क्या है क्लास, लोन लेना लोन देना। नॉन फाइनेंशियल कंपनी मतलब ट्रेडिंग कंपनी, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी। तो हमने जो पूरा कैश फ्लो अभी तक पढ़ा है या हमने जो भी रूल रेगुलेशन कैश फ्लो के अब तक पढ़ रखे हैं, वो सारे हमने नॉन फाइनेंशियल कंपनी के लिए पढ़ा हुआ है। लेकिन कल को तुमको पूछ ले कि भैया लोन गिवन, लोन दिया, ठीक है, या लोन एडवांस। तो सर आपको पता है लोन अगर आपने एडवांस किया, आपने किसी को लोन दिया है, तो ये तो नॉर्मली इन्वेस्टिंग का पार्ट होता है, क्योंकि हमने लोन दिया तो इन्वेस्टमेंट किया एक तरीके से, लोन लिया तो लायबिलिटी। लेकिन अगर क्वेश्चन बोले लोन एडवांस फाइनेंशियल कंपनी के लिए कौन सी एक्टिविटी होती है, तो भैया वो ऑपरेटिंग एक्टिविटी है, बिकॉज फाइनेंशियल कंपनी का काम ही सुबह से शाम तक, बैंक का काम ही क्या है, लोन देना है। तो कभी-कभी क्या होता है कि कोई एक एक्टिविटी किसी इंसान का ऑपरेटिंग बन जाता है, क्योंकि उसका काम ही सुबह शाम तक यही है, ठीक है, like interest received, interest paid, interest मिला लोन पे या इंटरेस्ट पेड हो गया, है ना। तो अगर हमने इंटरेस्ट पेड किया तो नॉन फाइनेंशियल के लिए तो इंटरेस्ट पेड जो है वो कौन सी एक्टिविटी कहलाएगा, फाइनेंसिंग एक्टिविटी। और नॉन फाइनेंशियल के लिए अगर कोई इंटरेस्ट रिसीव हुआ है तो वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है। लेकिन फाइनेंशियल कंपनी के लिए इंटरेस्ट रिसीव और इंटरेस्ट पेड ये दोनों ही कैसी एक्टिविटी है क्लास, ये दोनों ही इनके लिए क्लास कैसी एक्टिविटी, ऑपरेटिंग, बिकॉज इनका काम ही यही है। तो इसीलिए क्लास ध्यान रखना है कि कौन सी चीज़ फाइनेंसिंग के लिए ऑपरेटिंग है, कौन सी इन्वेस्टिंग, कौन सी फाइनेंसिंग। और एक आपने सबसे अच्छी बात याद रखनी है, प्लीज़ मत भूलना, प्लीज़ मत भूलना, प्लीज़ मत भूलना, तीन बार बोल रहा हूँ, बिल्कुल मत भूलना। डिविडेंड पेड, शेयर होल्डर्स को जो डिविडेंड पेड दिया जाता है इज ऑलवेज फाइनेंशियल एक्टिविटी या फाइनेंशियल एक्टिविटी या फाइनेंसिंग बोल दो, ठीक है, for every type of company, चाहे फाइनेंशियल कंपनी हो चाहे नॉन फाइनेंशियल कंपनी हो, कितना भी क्वेश्चन घुमाए बस समझ जाना कि डिविडेंड देने का काम तो मेन कंपनी का ही होता है। भले ही मैं शेयर बैंक से खरीद लूं, लेकिन डिविडेंड, डिविडेंड जो है वो क्लास हमें कंपनी ही देगी। भले ही मैं सैमसंग का फ़ोन कहीं से खरीद लूं, लेकिन सेंटर पे ही जाके वो रिपेयर होगा, दुकान वाला रिपेयर नहीं करेगा, राइट, एग्जाम्पल के तौर पे। तो डिविडेंड पेड चाहे for financial company, for non financial company, it is always consider as a financing activity, ये आपने ध्यान रखना है, राइट। तो नॉर्मली हमने जो चीज़ें पढ़ी हुई हैं वो हमने मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के हिसाब से, फाइनेंशियल कंपनी के हिसाब से पढ़ रखा है, लेकिन तुमको लोन, इन्वेस्टमेंट, ये सब चीज़ आए ना, अगर वो बोले फाइनेंसिंग कंपनी है तो उन सब के लिए वो ऑपरेटिंग ही होगा, बस डिविडेंड फाइनेंसिंग है, बाकी सब ऑपरेटिंग है, राइट। ये आपने ध्यान रखना है। एक चीज़ और आपने ध्यान रखना है, क्वेश्चंस को पढ़ते वक्त मैंने बता रखा था propose dividend as per accounting standard 4। Actually ना प्रपोज डिविडेंड का पहले कुछ और ट्रीटमेंट था, ए एस फोर के बाद से लास्ट 2 ईयर से हम लोग जो बच्चों को पढ़ा रहे हैं और उसमें चेंजेस आ गया है। क्या, A S four revised contingency and event occurring after the balance sheet date, ये तो नाम है ए एस फोर का, contingency and events occurring after balance sheet date. Previous year added in operating और क्लास सेम जो है फाइनेंसिंग से क्या होगा, माइनस होगा।
मतलब तुम्हें कभी भी अगर प्रपोज डिविडेंड दे रखा है तो सबसे पहली बात तुम्हें बैलेंस शीट में कभी नहीं मिलेगा। अब तुम्हें हमेशा क्या मिलेगा, ये एडिशनल पॉइंट में मिलेगा। पिछले साल का पंद्रह हजार है, मान लो करंट ईयर का आठ हजार है, तुम्हें हमेशा बैलेंस शीट के नीचे मिलेगा, अंदर कभी नहीं मिलेगा। तो आप प्रीवियस ईयर का लेना, उसी को ऑपरेटिंग में प्लस कर देना प्रपोज डिविडेंड के नाम से, उसी को फाइनेंसिंग से माइनस कर देना डिविडेंड पेड के नाम से, बाकी तुम्हें कुछ भी लेने की जरूरत नहीं है। इसी प्रीवियस ईयर का ऑपरेटिंग में प्लस कर देना, इसी प्रीवियस ईयर का फाइनेंसिंग से माइनस कर देना, यानी कि प्रपोज डिविडेंड तुम्हें करंट ईयर का लेना ही नहीं है, प्रीवियस ईयर का लेना है, वही ऑपरेटिंग में प्लस होगा, वही फाइनेंसिंग से माइनस होगा। As per, as per A S four, event occurring after balance sheet date, accounting standard four जो है ये कहता है, राइट। चलो आगे क्या लिखा है, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का मतलब क्या होता है, कैश इन हैंड और डिमांड डिपॉजिट द बैंक। तो मतलब कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का मतलब दो चीजें हैं, कैश भी और बैंक भी। ओके, कैश इक्विवेलेंट किसे कहते हैं class? Cash equivalent, these are the short term highly liquid investments, ठीक है, that are readily convertible class, convertible into, convertible into the known as amount of, अच्छा, convertible into the known amount of cash, generally has short maturity period 3 months. But as a cash equivalent आपकी जैसे लिख लो मार्केटेबल सिक्योरिटी, इसको क्या लिखोगे बेटा, मार्केटेबल सिक्योरिटीज, इसे मार्केटेबल सिक्योरिटी कहते हैं। क्या कहते हैं class? Marketable security. Marketable security को हम करंट इन्वेस्टमेंट या शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट भी कहते हैं। Current investment, treasury bills, commercial paper, इनमें तो सीधी सीधी बात है, करंट कैश इक्विवेलेंट नहीं, करंट इन्वेस्टमेंट या मार्केटेबल सिक्योरिटी वो है जो जनरली तीन महीने में कैश में कन्वर्ट कर दिया जाता है। वो इन्वेस्टमेंट जनरली इन्वेस्टमेंट हम लंबे समय के लिए करते हैं, लेकिन ये वो इन्वेस्टमेंट है शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट या मार्केटेबल सिक्योरिटी या करंट इन्वेस्टमेंट जो आमतौर पे 90 डेज में कैश में कन्वर्ट कर दिए जाते हैं। कितने दिन में? 90 डेज में। ये आपने बात ध्यान रखनी है, राइट। इसके बाद इंपॉर्टेंस ऑफ, बस इतनी थियोरी है, बस आपको ध्यान रखना है कि कौन सी एक्टिविटी में जाता है, इनफ्लो है, आउटफ्लो है और कैश फ्लो के इंपॉर्टेंस क्या है। It helps in ascertaining cash flow from operating, तो ये हमें बताता है इंपॉर्टेंस कि हमें ऑपरेटिंग से कितना पैसा मिलेगा, इन्वेस्टिंग से कितना पैसा मिलेगा, फाइनेंसिंग से कितना पैसा मिलेगा, ये हमें बताता है। It helps management in planning, ये मैनेजमेंट की मदद करता है प्लानिंग करने में भी, यानी कि अगर आपको पता रहेगा कौन सी एक्टिविटी से कितना कितना कैश इन हो रहा है, कितना आउट हो रहा है, तो आप फ्यूचर में अच्छे से फंड्स की प्लानिंग कर सकते हो कि हमारे पास कितना पैसा है, कितना इन आएगा, कितना आउटपुट आएगा, ये सारी चीज़ें। It helps in maintenance of liquidity. Liquidity समझते हो ना, कैश रहेगा आपके पास ताकि आप क्रेडिटर्स के कमिटमेंट को पूरा कर सको, जिनसे उधार लिया उनको पैसे लौटा सको, सैलरी दे सको अपने स्टाफ को ना, ये सारे खर्चे आप कर सको, रेंट दे सको।
डिटरमाइन सॉल्वेंसी, ये भी पता चलता है कि हमारे पास पैसा कितना है और हम कल को कहीं इंसॉल्वेंट तो नहीं हो जाएंगे, कल को बंद तो नहीं हो जाएगी हमारी कंपनी, वर्कर स्ट्राइक पे तो नहीं भाग जाएंगे, ये सारी बातें पता चलती है। It helps in efficient cash management. Cash management होता है कि हमारे पास सफिशिएंट कैश है कि नहीं अपने डे टू डे एक्सपेंस को झेलने के लिए। Helps in comparison, cash flow statement आप अपनी कंपनी का किसी दूसरी कंपनी से कंपैरिजन भी कर सकते हो। Investment and dividend decisions are also taken by the finance manager by help of cash flow statement. तो Cash flow statement को देखकर जो फाइनेंस मैनेजर है वो ये देखता है कि मुझे इन्वेस्टमेंट कितना करना है और मुझे डिविडेंड कितना बांटना है और कितना पैसा रिटेन करना है, कितना पैसा कहाँ इन्वेस्ट करना है और मुझे कितना पैसा पब्लिक को बांटना है एज अ डिविडेंड और कितना पैसा मुझे रिटेन करना है, ये भी finance manager cash flow statement को देखकर पता लगाता है। तो बस यही सारी थियरी थी क्लास Cash flow statement के अंदर। आई होप आज हमने अपनी कंप्लीट term 2 की क्लास 12th अकाउंटेंसी की थियरी यहाँ पे खत्म कर दी। वीडियो अच्छी लगे तो शुरू से एंड तक हमने सब कुछ पूरा का पूरा कंप्लीट थियरी एंड कर दिया। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना अपने सारे क्लासमेट्स में, ताकि एग्जामिनेशन में एक साथ ही क्लास सब कुछ एक साथ पढ़ के जा सके complete theory. Take care, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एक कमेंट करके बताना कैसा लगा इस सेशन पूरा और अपने सारे दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। अगर आप नए हैं चैनल पे सब्सक्राइब कर लो, टिल एग्जाम तक जी जान ला के हम मेहनत करने वाले हैं, ठीक है। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आप, आपके सामने से मिस ना हो।